25 दिसंबर 2021 को NASA ने JamesWebb Space Telescope को लॉन्च किया था, जो कि अब तक का सबसे एडवांस टेलीस्कोप है। लेकिन ये इतना स्पेशल क्यों है? क्यों पूरी दुनिया में इसकी इतनी चर्चा हो रही है? क्योंकि ये सबसे पावरफुल टेलीस्कोप है, जो कि लगभग 13 बिलियन लाइट ईयर्स दूर तक देख सकता है। तो आज हम JamesWebb ने अब तक की हुई डिस्कवरीज के बारे में जानेंगे। लेकिन ये वीडियो देखने से पहले आपको JamesWebb Telescope के फ्यूचर मिशंस के बारे में जानना हो तो ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। 25 दिसंबर को लॉन्च होने के बाद लगभग एक महीने की यात्रा करके JamesWebb अपने डेस्टिनेशन यानी पृथ्वी से 15 लाख किलोमीटर दूर 2ndLagrangePoint पर पहुंचा और इस ऑर्बिट में सूरज के अराउंड रिवॉल्व होने लगा। इस दौरान इसने यूनिवर्स को ऑब्जर्व करना शुरू कर दिया। JamesWebb ने डिटेक्ट की हुई पहली लाइट आई थी एक सितारे से, जिसका नाम है HD84406। ये सूरज जैसा ही तारा है जो 241 लाइट ईयर्स दूर मौजूद है और द ग्रेट बियर नाम के कॉन्स्टिलेशन में स्थित है। JamesWebb Telescope से ली गई ये तस्वीरें रिसर्च में इस्तेमाल नहीं की जाने वाली, बल्कि ये साइंटिस्ट को JamesWebb के गोल्डन मिरर के 18 सेगमेंट्स को सही तरीके से अलाइन करने में मदद करेंगी। भले ही ये JamesWebb की रिसर्च का हिस्सा नहीं था, लेकिन उस ओर एक कदम था जिससे हम इस टेलीस्कोप के इंस्ट्रूमेंट्स और ऑब्जर्विंग मिरर को सही से अलाइन कर सके और भविष्य में इससे यूनिवर्स को एक्सप्लोर कर सके। लेकिन टेलीस्कोप की फंक्शनिंग शुरू करने से पहले इस जायंट टेलीस्कोप को ठंडा करने की ज़रूरत है, क्योंकि JamesWebb को मिड इंफ्रारेड में ऑपरेट करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। कोई भी इरंट हीट उन ऑब्जर्वेशंस को मिटा सकती है, इसलिए वेब के इक्विपमेंट्स को ठंडा रखने की ज़रूरत है। वेब के इक्विपमेंट स्पेशली एनआरआई कैम ब्रह्मांड के शुरुआती सितारों की जांच करने के लिए बेहद कम टेम्परेचर पर काम करेंगे, क्योंकि ये तारे इतनी दूर है कि उनसे आने वाली लाइट केवल इंफ्रारेड वेवलेंथ्स पर ही देखी जा सकती है। इंफ्रारेड रेडिएशन इसेंशियली हीट है और इससे होने वाले इंटरफेरेंस को रोकने के लिए जेम्स का ठंडा रहना ज़रूरी है। वेब की विशाल सनशील्ड दूरबीन और कैमराज को सूरज की इंटेंस हीट के साथ साथ पृथ्वी और चांद से रिफ्लेक्ट होने वाली लाइट से भी बचाता है। सनशील्ड की ठंडी सतह धीरे धीरे ठंडी होती जा रही है और डीप स्पेस में हीट रेडिएट कर रही है और ये प्रोसेस तब तक जारी रहेगी जब तक टेलीस्कोप और एनआरआई सेंसर्स एक स्टेडी स्टेट टेम्परेचर प्राप्त नहीं कर लेते, जिस पर सनशील्ड से पास होने वाली एनर्जी और टेलीस्कोप के इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट से पैदा होने वाली गर्मी स्पेस में लॉस होने वाली हीट को बैलेंस नहीं करते। According to space agency, primary mirror minus दो सौ तेईस डिग्री सेल्सियस तो वही एनआरआई इंस्ट्रूमेंट्स माइनस दो सौ अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस तक ठंडा होगा।
वेब के मिड इंफ्रारेड इंस्ट्रूमेंट्स MIRI को बहुत कम तापमान की आवश्यकता होती है। MIRI को close cycle gaseous helium cryocooler या रेफ्रिजरेटर का उपयोग करके माइनस दो सौ छियासठ डिग्री सेल्सियस से नीचे के तापमान पर ठंडा किया जाएगा। इसके अलावा इंफ्रारेड इंस्ट्रूमेंट्स भी पैसिव कूलिंग से वेब को ठंडा रख रहे हैं। इंफ्रारेड टेलीस्कोप को ठंडा रखना एक प्रिसाइस और इम्पोर्टेंट ऑपरेशन है, जो ये सुनिश्चित करता है कि JamesWebb को गैलेक्सीज, एक्सोप्लैनेट्स और अदर ऑब्जेक्ट्स की इमेज लेने के लिए ज़रूरी टेम्परेचर मेंटेन रहे। साइंटिफिक रिसर्च के लिए ज़रूरी वेब की शुरुआती फोटोग्राफ्स जून के अंत या जुलाई की शुरुआत में पब्लिक की जानी है। NIR HD84406 को ऑब्जर्व करता रहेगा, क्योंकि अप्रैल के अंत में वेब के ऑप्टिक्स स्पेशलिस्ट वेब के मिरर सेगमेंट्स को नैनोस्केल पे रिपोजिशन करेंगे, जिससे वेब को एक फ्लॉलेस स्मूथ सरफेस मिल सके। तभी डिफरेंट साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स ब्रह्मांड में मौजूद डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स का ऑब्जर्वेशंस करेंगे। JamesWebb को काम शुरू करने से पहले पाँच महीने के लिए एक रिगरस कमीशनिंग प्रोसेस से गुजरना होगा। NASA के Webb instrument system engineer Goddard ने लॉन्च से पहले बताया कि कुल मिलाकर हमारे पास छः महीने की कमीशनिंग है, जिसमें एक महीना डिप्लॉयमेंट के लिए, तीन महीने मिरर्स को अलाइन करने के लिए और दो महीने साइंस इंस्ट्रूमेंट्स को कैलिब्रेट करने के लिए है। अप्रैल की शुरुआत में फिर वह समय आ जाएगा जिसका सभी को इंतजार था। वेब के छः महीने का कमीशनिंग पीरियड पूरा होने के बाद यह एक्सोप्लैनेट सर्वे की एक सीरीज शुरू करेगा, एक ऐसी पहल जिसमें ये ग्यारह सुपर अर्थ्स की जांच करेगा जिनका आकार पृथ्वी और नेपच्यून के आकार के बीच है। हम उन सितारों को देखने जा रहे हैं जो बिग बैंग के कुछ मिलियन साल बाद ही बने थे और ये तारे ब्रह्मांड की शुरुआती डस्ट और गैसेस से बने थे। JamesWebb लैग्रांज पॉइंट की ऑर्बिट में सूरज के चक्कर लगा रहा है जो चांद की ऑर्बिट के परे स्थित है। यह लोकेशन वेब को कम फ्यूल की कंजम्पशन के साथ गतिशील रखता है। NASA का अनुमान है कि वेब के पास अगले 20 सालों तक प्रॉपर फंक्शनिंग करने के लिए पर्याप्त मात्रा में फ्यूल मौजूद है और सब कुछ योजना के मुताबिक चल रहा है। James Webb space telescope space research में एक रिवॉल्यूशन लाने वाला है और हमें उन सवालों के जवाब मिलने वाले हैं जिनकी हम तलाश कर रहे थे। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। Hit the like button if you agree and share your views in the comment section below. Until next time, have a great day and thank you for watching.